नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news। छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव की तारीखों के ऐलान के बाद सभी राजनीतिक दलों ने तैयारियां शुरू कर दी है। इस बीच बीजेपी ने आज से चुनावी प्रचार और रैली की शंखनाद कर दिया है, जिसके लिए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज राजनांदगांव पहुंचे, जहां वे पार्टी की चारों प्रत्याशी के नामांकन में भी शामिल हुए। इससे पहले दोपहर 12 बजे स्टेट स्कूल मैदान में सभी को संबोधित किया। फिर अमित शाह रोड शो करते हुए काफिले के साथ कलेक्ट्रेट ऑफिस पहुंचे। बीजेपी की परिवर्तन संकल्प महासभा को संबोधित करते हुए केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि हमने छत्तीसगढ़ को विकसित बनाने के लिए ढेर सारे काम किए हैं। भूपेश बघेल, आपने 5 साल में यहां पर क्या किया है? मुझे मालूम है आप विकास का हिसाब किताब नहीं करते हो। आने वाला चुनाव एक सरकार बनाने का चुनाव नहीं, आने वाला चुनाव विधायकों को चुनने का नहीं, बल्कि आने वाला चुनाव पीएम मोदी के नेतृत्व में स्वर्णिम भविष्य वाले छत्तीसगढ़ बनाने का चुनाव है। इसके अलावा अमित शाह ने कहा कि भूपेश बघेल ने छत्तीसगढ़ को कांग्रेस के दरबार का एटीएम बना रखा है। छत्तीसगढ़ के आदिवासी युवाओं के अधिकार का पैसा, दलित युवाओं के अधिकार का पैसा और पिछड़े वर्ग के युवा भाई बहनों के अधिकार का पैसा भी कांग्रेस के दिल्ली दरबार की तिजोरी में जाता है। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह छत्तीसगढ़ पहुंचे, जहां पर उन्होंने कहा कि कांग्रेस शासन के तहत मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ बीमारू राज्य हुआ करते थे। अटल बिहारी वाजपेयी ने छत्तीसगढ़ बनाया और जब हमारी सरकार बनी, डॉक्टर रमन सिंह सीएम बने और 15 साल के अंदर उन्होंने इस राज्य को उन्नति की ओर ले गए। अमित शाह ने आगे कहा कि भूपेश बघेल सरकार ने बहुत सारे वादे किए थे। उन्होंने मुफ्त गैस सिलेंडर का वादा किया था। वे पूरे राज्य में शराब पर प्रतिबंध लगाने वाले थे। क्या हुआ? बिजली बिल आधा करने का वादा किया था, क्या हुआ? भूपेश बघेल की सरकार में न ओबीसी, न आदिवासी, न महिला, न किसान, कोई खुश नहीं है, सिर्फ गांधी परिवार खुश है। इसके अलावा बीजेपी के परिवर्तन महासंकल्प रैली को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह राजभवन से संबोधित कर रहे थे। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह तय कार्यक्रम के मुताबिक राजनांदगांव पहुंच चुके। उसके बाद एयरपोर्ट पर बीजेपी नेताओं ने उनका जोरदार स्वागत किया। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों को लेकर अपडेट रहने के लिए आप देखते रहिए SPN9news।